ज्यान प्रभाकर प्रिय बच्चों आज हम लोग इस वीडियो में हिंदी व्याकरन और रचना के अंतरगत भासा बोली और लीपी के बारे में जानेंगे सबसे पहले हम लोग भासा के बारे में जानेंगे भासा शब्द की उत्पती संस्कृत के भास दातु से हुई है जिसका अर्थ होता है कहना या बोलना परिभासा भासा वह साधन है जिसके माधियम से हम अपने मन के भाव तथा विचारों को एक दूसरे के समक्ष बोलकर या लिखकर प्रकट करते हैं तथा दूसरे के मन के भाव तथा विचारों को सुनकर या पढ़कर समझते हैं प्रिये बच्चों इस वीडियो में बस इतनाई धन्यवाद